हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम लोग एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक सीखने जा रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का, और वो है growth and decay of current. ठीक है, क्या है? Growth and decay of current. जब मैं क्लास ट्वेल्व में था तो ये चैप्टर जो है, ये टॉपिक जो है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट लगता था। ठीक है, और रीज़न ये है कि, कि इसमें क्या करता है, करंट वेरी करता है और वो भी डीसी करंट वेरी करता है, तो ये डिफ़िकल्ट लगता था एक्चुअली, इतने मतलब कि समझ में नहीं आ रहा था। ठीक है, बाद में लगा कि ये काफ़ी आसान है और आप भी अगर इसको ढंग से समझने की कोशिश करिएगा तो बहुत आसान लगेगा ये। ठीक है, देखिए हम लोगों ने सबसे पहले ही क्या सीख रखा है कि सेल्फ इंडक्शन क्या होता है ये जानते हैं। सेल्फ इंडक्शन क्या होता है अच्छे तरह से पता चल गया पिछले लेक्चर से कि जब करंट का वैल्यू टाइम के साथ चेंज होता है अपने ही सर्किट में, तो उसी सर्किट में इंडक्शन होता है, वही सेल्फ इंडक्शन है। ठीक है, और सेल्फ इंडक्शन को सोलेनॉइड के जरिए बच्चे समझ गए हैं और उसी को हमने कहा इंडक्टर। ठीक है, क्या कहा उसे? इंडक्टर। अब किसी सर्किट में मान लीजिए, किसी सर्किट में कि रेजिस्टेंस है, ये मान लीजिए एक सर्किट लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, और उसमें ये रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस है, और उसी सर्किट में पहले तो मान लीजिए बिना रेजिस्टेंस का हम करते हैं, तो बिना रेजिस्टेंस का अगर इसको यहाँ ऐसे कर दिए और एक इसमें क्या करते हैं, स्विच दे देते हैं यहाँ पर, ये स्विच है ऐसे, ठीक है। स्विच को जब कनेक्ट करेगा तो इसको इससे टच करा देगा तो कनेक्ट हो जाएगा, ये स्विच एस है। अब स्विच को, ये बैटरी है और ये रेजिस्टेंस है, और जब इसको कनेक्ट करा देगा तो होता क्या है कि इसमें करंट का फ्लो इस डायरेक्शन में शुरू हो जाएगा और करंट जो है, अच्छा आप ध्यान से सोचिए कि करंट को इसमें जाने में कितना टाइम लगेगा। करंट को जाने में ये तो अभी तक किसी चैप्टर में हमने पढ़ा नहीं, इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा नहीं कि करंट को जाने में टाइम भी लगता है। और क्यों टाइम लगेगा भाई? V equal to I R, काम ख़त्म। टाइम लगेगा और टाइम करंट को पूरा आई वैल्यू जाने में, क्योंकि करंट यहाँ से टी इक्वल टू जीरो पे स्विच को आपने ऑन किया तो टी इक्वल टू कुछ टाइम बाद ही एक मिली सेकेंड, दो मिली सेकेंड, दस मिली सेकेंड, बहुत कम टाइम होता है, बट उतना टाइम लगता है इसको करंट को इसमें स्टेब्लिश्ड होने में। और उससे पहले करंट वेरिएबल होता है जीरो से लेके आई जीरो मैक्सिमम तक। ठीक है, मान लीजिए इसका ई एम एफ ई है तो I equal to E by R जो वैल्यू होता है उसको पहुंचने में कुछ टाइम लगता है, नहीं कि तुरंत पहुंच गया, एकदम इंस्टेंटेनियस नहीं होता।
तो टाइम इसलिए लगता है कि जैसे ही करंट आपने ऑन किया वैसे ही जीरो से करंट का वैल्यू बढ़ना शुरू होगा, एक ही बार जंप नहीं करता है। जैसे ही करंट का value D I by D T होता है वैसे ही इसमें एक सेल्फ इंडक्शन इंड्यूस होता है और उस सेल्फ इंडक्शन को हम लोग एक, अ, इससे दिखाएंगे। किससे दिखाएंगे? एक अलग से इंडक्टर रख करके इसमें दिखाएंगे कि इसके अंदर में एक सेल्फ इंडक्शन जो होता है जनरेट हो जाता है, that can be shown as inductor. देखिए ये एल है इंडक्टर, ये आर रजिस्टर है और जो बैटरी है एज यूजुअल दिखा रहे हैं विथ स्विच, ठीक है। अब क्या है, ये स्विच है। स्विच को जब आप ऑन करिएगा तो आप, अब आपको थोड़ा समझ में आएगा। पहले इंडक्टर नहीं दिखाए थे, हिडन था, केवल दिमाग में था, अब इंडक्टर को दिखा दे रहे हैं तो समझ में आएगा कि जैसे ही करंट को ऑन करेंगे इंडक्टर उसको क्या करेगा, बढ़ने से रोकना चाहेगा, ठीक है। इंडक्टर बढ़ने से रोकना चाहेगा, इसका मतलब उसको ज़्यादा टाइम लगेगा पूरे मैक्सिमम करंट पहुंचने में। तो मैक्सिमम करंट कब पहुंचेगा, कितने टाइम लगेगा पहुंचने में, ये चीज़ हमको समझना है। इसे कहते हैं growth of current. Growth of current क्यों कहते हैं? क्योंकि करंट धीरे-धीरे टाइम के साथ बढ़ रहा है। आपने एक ईएमएफ डाल दिया है, ये प्लस माइनस, तो करंट इसके अंदर इस डायरेक्शन में बढ़ेगा, लेकिन एक ही बार नहीं बढ़ेगा, धीरे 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 बढ़ेगा। रीजन क्या है उसका? रीजन ये है इंडक्टर, ठीक है, और रीजन है सेल्फ इंडक्शन। नहीं भी हो सकता है सेल्फ इंडक्शन के अलावा एक इंडक्टर अलग से भी यहाँ पर लगा सकते हैं, तब भी होगा यहाँ पे वही केस। बस सर्किट में एक इंडक्टर होना चाहिए। तो एक जब इंडक्टर होगा तो करंट के ग्रोथ को कम करेगा, क्योंकि सेल्फ इंडक्शन हो रहा है, ठीक है। तो वही देखना है कि, कि टोटल करंट को मैक्सिमम पहुंचने में कितना टाइम लगता है या प्रैक्टिकली कितने टाइम में लगभग पूरा का पूरा करंट उसमें एस्टेब्लिश्ड हो जाता है, ये करना है। तो सबसे पहले सर्किट देख लेते हैं और सर्किट के लिए के वी एल लिखते हैं। के वी एल मतलब Kirchhoff's voltage law in circuit A B C D, ये सर्किट में लिखते हैं। तो क्या लिखा जाए सर्किट में, लिखिएगा। अगर इस तरफ से एंटर करते हैं, याद कीजिए कैसे लिखते हैं, ऐसे एंटर कर रहे हैं, ट्रेवल करना होता है ना, एक लूप बनाना होता है, तो इधर से एंटर कर रहे हैं तो माइनस से प्लस में, तो ये वोल्टेज प्लस हो जाएगा, फिर करंट के डायरेक्शन में माइनस I R हो जाएगा और इसको लिखेंगे minus L D I by D T. तो कितना हो जाएगा, E minus I R minus L D I by D T, यही ना होता है अक्रॉस the inductor, zero. अब सवाल है कि इसको हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। कैसे करेंगे, देखिए आई को एक तरफ ले आइए और ई को एक तरफ ले आइए, तो E minus I R equal to L D I ठीक है, डी टी यहाँ रख लेते हैं। तो क्या करते हैं, सॉल्व करना है इसको, राइट। तो L by L D I, D I by D I by E minus I R is equal to क्या लिखा जाए, D I by this equal to D I by L D I लिख लेते हैं, D I by equal to D T, ये हो गया, क्लियर है। हम्म, उसके बाद क्या किया जाए, यहाँ से यहाँ आते हैं, D I by E minus I R is equal to one by L D T. अब इसको अगर आप इंटीग्रेट करिएगा तो ये इंटीग्रेशन करिए, इंटीग्रेशन करके देखिए एक्चुअली में ये क्या आएगा, ये आएगा वन बाई आर, ठीक है, one by R actually minus आएगा, minus one by R, one by R L N minus उधर लिख देंगे L N E minus I R by I equal to, integration का जो लिमिट होगा वो जानना ज़रूरी है, वो जीरो से लेके करंट वेरी कर रहा है जीरो से आई जीरो मैक्सिमम तक और टाइम जीरो से टी, ये ध्यान देना है। तो E minus I R by E, ठीक है, एल एन में ये हो गया, and this is equal to T by L, ठीक है, तो माइनस टी बाई एल, तो इसको उधर लेके चले जाएंगे तो ये आपका E minus I R by E equal to हो गया e to the power of minus T L by R, ये हो जाता है। करके देखिए खुद से, ये नहीं कि यहाँ से समझ में आ गया तो बस छोड़ दिए, नहीं, ठीक है। तो इसको अगर ढंग, ढंग से किया जाए तो कितना बन जाएगा, आपको निकालना क्या है, आई निकालना है, तो यहाँ से हमें निकालना है आई, तो डिवाइड कर देंगे अगर तो ये हो जा रहा है one minus I times R by E equal to ये e to the power of minus T by L by R, ये बन रहा है, ठीक है। तो I is equal to क्या हो जा रहा है, I is equal to E by R, इसी से निकल के आ रहा है, I is equal to E by R one minus e to the power of minus T by L by R, ये आ रहा है। देखिए I equal to E by R one minus e to the power of minus T by L by R, ये आ जाएगा आपको, क्योंकि आप, अ, दाएं बाएं करिए, इसको इधर ले जाइए, इसको इधर ले आइए, तो one minus e to the power of minus T by R E by R आ जाएगा। क्लियर। तो इसको एल बाई आर जो क्वांटिटी है, L by R has unit of time, unit of time and is called time constant. इसको हम लोग टाइम कांस्टेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Time constant. इसका यूनिट क्या होता है? टाइम होता है, ठीक, and is called time constant. तो एल बाई आर को, एल बाई आर को नॉर्मली टाउ लिखा जाता है, टाउ। तो उससे क्या हो जाएगा, I equal to E by R, E by R. अगर इंडक्टर नहीं होता, होता तो भी one minus e to the power of minus t by tau लिख सकते हैं। क्लियर, समझ में आ रहा है? अब ई बाई आर को लेट ई बाई आर जो है वो मैक्सिमम Current है, जब इस्टेब्लिश्ड हो जाएगा तो यही मैक्सिमम Current रहेगा, तो I equal to I zero one minus e to the power of minus t by tau. ये एस्टेब्लिश्ड Current आ गया, ये आ गया आपका फॉर्मूला। जब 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 तक Current मैक्सिमम नहीं पहुंचा है तो जो टाइम के साथ Current किस तरह से वेरी करेगा उसका फॉर्मूला ये आ गया, और यही Current ग्रोथ के समय का जो फंक्शन है वो है। इसको अगर हम लोग ग्राफ में शो करना चाहेंगे तो किस तरह दिखेगा, देखिए मान लीजिए ग्राफ ड्रॉ करना चाहते हैं, इस तरह का कुछ ग्राफ ड्रॉ करना चाहते हैं तो Current किस तरह से बढ़ता है, ये ग्राफ जो ड्रॉ करेंगे तो उसमें दिखेगा कि Current किस तरह से बढ़ता है। Current जो बढ़ता है वो कुछ ऐसे, जीरो था, जीरो से बढ़ना शुरू होता है, ऐसे बढ़ता है, ठीक है, और लगभग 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 यहाँ पे जाके फ्लैट हो जाता है, ऐसे बढ़ते रहेगा ये, ठीक है। और इसका वैल्यू अगर हम आई जीरो बोलते हैं, ये जो एकदम मैक्सिमम पहुँचेगा आई जीरो, तो नॉर्मली देखा गया है कि बढ़ता है, और ये ज़्यादा टाइम नहीं है, ये टाइम दस बीस मिली सेकेंड है, ज़्यादा नहीं है। मिली सेकेंड समझ, ten to the power of minus second, तो उतना ही टाइम है, लेकिन है टाइम लगता है। तो क्या देखा गया कि वन टाइम कांस्टेंट में Current कितना पहुंच जाता है, ये टाइम है और ये आई जीरो है, तो वन टाइम कांस्टेंट में कितना पहुंच जाता है वन टाइम कांस्टेंट में, तो यहाँ पे tau equal to put tau equal to one, ठीक है, tau equal to one put करते हैं, एल बाई आर का वैल्यू वन पुट करते हैं, तो उस कंडीशन में I equal to I zero one minus e to the power of minus one, e to the power of minus one कितना हो जाएगा वन बाई ई, और ई का वैल्यू कितना होता है I equal to I zero one minus one by two point seven one के आसपास होता है ई का वैल्यू, लॉगरिदमिक फंक्शन है, बेस है। तो ये देखा गया है कि this is equal to zero point six three I होता है, ठीक है, मतलब कि sixty three percent, sixty three percent जो है वो पहुंच जाता है in one time constant maximum value का, ठीक है, ठीक है, समझ गए ना। द, अ, क्या होता है, Current reaches to sixty three percent of its maximum value in one time constant, ठीक, क्लियर है, इन वन टाइम कांस्टेंट तो ये पहुंच जाएगा। तो, अ, सिक्सटी थ्री परसेंट पहुंच गया है केवल वन टाइम कांस्टेंट में। टू टाइम कांस्टेंट में अगर देखिए तो इसका ग्राफ जो है, अ, सिक्सटी थ्री परसेंट का अगर ड्रॉ किया जाए तो कुछ यहाँ पे आएगा, तो वन टाइम कांस्टेंट में बहुत जल्दी ही टाउ पे टी इक्वल टू टाउ पे यहाँ पहुँच गया, जीरो पॉइंट, ये हो जाएगा zero point six three tau I zero, बहुत जल्दी पहुँचा है। क्लियर? ठीक है, पूरा का पूरा पहुँचने में टाइम लगा। और जब एक बार करंट मैक्सिमम पहुँच जाएगा, पूरा मैक्सिमम पहुँचने में कितना टाइम लगेगा? इनफाइनाइट टाइम लगेगा। देखिए इस इक्वेशन को देखिए तो पता चलेगा कि I equal to I zero कब होगा, तो जब t equal to infinity होगा। टाउ कितना भी रख लीजिए, जब तक t equal to infinity नहीं होगा I equal to I zero नहीं होगा। तो ideally it will take infinite time to reach the maximum value, but practically 99.99% बहुत जल्दी मिली सेकेंड्स में पहुंच जाता है। तो हमको थियोरेटिकली नहीं प्रैक्टिकली से ज़्यादा मतलब होता है, प्रैक्टिकली एस्टेब्लिश होता है, स्टेडी स्टेट पहुंच जाता है। क्लियर है? ठीक है, तो ग्रोथ इन करंट को हम लोगों ने अच्छे तरीके से समझ लिया कि ग्रोथ इन करंट मतलब क्या चीज़ है, किस तरह से करंट ग्रोथ क्यों होता है। ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट, वो है डिके इन करंट। करंट का डिके, करंट डिके बोल सकते हैं इसे। ठीक है, क्या बोलेंगे? करंट डिके। ठीक है, डिके का मतलब घटना। करंट डिके क्या होता है? देखिए, अब मान लीजिए कि कुछ इस टाइप का एक सर्किट है जिसमें क्या है कि इंडक्टर है और रेजिस्टेंस है। ये इंडक्टर है और ये रेजिस्टेंस है। ठीक है, ड्रॉ करने आपको आना चाहिए, खुद से ड्रॉ करिए। इंडक्टर और रेजिस्टेंस दोनों अलग टाइप का दिखता है, एक स्प्रिंग टाइप का दिखता है और दूसरा कैसा दिखता है वो आपको दिख रहा है। ओके, अब एक सर्किट ड्रॉ कर रहे हैं। देखिए ये किस टाइप का सर्किट है, ये देखिए ये है, उसका अरेंजमेंट कुछ इस टाइप से किया हुआ है ये। ठीक है, कि इस वाले नोब को, ये जो नोब है इसको नीचे की तरफ रखेगा तो ये वाला सर्किट कंप्लीट रहेगा ऐसे, क्लियर। और इसी को उठा करके अगर ऊपर कर दिया तो ये सर्किट डिसकनेक्ट हो जाएगा और ऊपर से ये सर्किट बन जाएगा। ठीक है, मतलब अगर ये कनेक्टेड है, ऐसे मान लीजिए कि यहाँ पे एक स्विच दे देते हैं, आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि यहाँ एक स्विच दे देते हैं, यहाँ अगर ये स्विच कनेक्टेड है और यहाँ भी एक स्विच दे दिए, यहाँ भी स्विच दे दिए, ठीक है, मान लीजिए ये एस वन है, ये एस टू है, तो अगर ये स्विच इस टाइप का दे दिए हैं कि अगर एस वन को ओपन और एस टू को क्लोज रखेंगे तो क्या होगा, देख लीजिए, मान लीजिए S one open S two closed होता है एक ही बार में है, ठीक है अरेंजमेंट, लेकिन एक साइड ओपन एक साइड क्लोज रहेगा तो वो क्या हो जाएगा, तब सर्किट इस ये वाला सर्किट बन जाएगा, ये कंप्लीट सर्किट रहेगा। तो इसको ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस टाइप से हो जाएगा, ये इंडक्टर रहेगा, रजिस्टर रहेगा और उसके बाद एक बैटरी रहेगा, जैसे ईएमएफ जो दे दिया, बस ये सर्किट बन गया, ठीक है। एल रहेगा, आर रहेगा, करंट I इसमें फ्लो होगा, ठीक है। अब मान लीजिए टी इक्वल टू जीरो पर ये सिचुएशन है, ठीक है, let this is at t equal to zero.
और दूसरे टाइम में क्या कर दे रहा है कि when S one closed suddenly क्या किया जाता है, इसको इससे इसमें डाल दिया जाता है सर्किट। तो S one closed S two open, ये सिचुएशन में इसका डायग्राम कैसा हो जाएगा, डायग्राम हो जाएगा ये सर्किट जो है हट जाएगा, बैटरी वाला सर्किट, तो बिना बैटरी का हो जाएगा ये, लेकिन रेजिस्टेंस रहेगा और, और यहाँ कुछ भी नहीं रहेगा आपका ऐसे, ठीक है। ये एल और ये आर सर्किट है, लेकिन करंट है क्योंकि जो करंट ओरिजिनल था वो करंट तो था ही टी इक्वल टू ज़ीरो पे, और वो करंट जो है एक ही बार में नहीं ख़त्म हो जाएगा। जो करंट जो है वह वो यहाँ पर हीट वगैरह के फॉर्म में लूज़ हो जाएगा यहाँ पर, और कुछ करंट, सॉरी यहाँ पर हीट के फॉर्म में रेजिस्टेंस में लूज हो जाएगा और यहाँ पर एनर्जी स्टोर होगा, ठीक है। देखेंगे किस तरह से सिचुएशन। तो डिके इन करंट हम कह रहे हैं, डिके इन करंट क्यों कह रहे हैं, क्योंकि जब ये सर्किट है टी इक्वल टू ज़ीरो पर तो इसमें करंट मैक्सिमम है, करंट I zero flow हो रहा है, लेकिन जैसे ही बैटरी को डिसकनेक्ट कर देंगे और एक, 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 एक मैंने डायरेक्ट बिना बैटरी का ये सर्किट जब बन जाएगा तो इसमें तो कहीं से कोई एक्सटर्नल सोर्स नहीं है, तो वो करंट क्या होगा, धीरे धीरे डिके होगा। मतलब नॉर्मली कहा, कहा जाता है कि करंट ज़ीरो हो जाता है, जैसे बैटरी हटा दिए तो करंट फ्लो नहीं होगा, बट ऐसा नहीं होता है। बैटरी हटाते ही तुरंत करंट ज़ीरो नहीं होता है, सेल्फ इंडक्शन की वजह से बोल सकते हैं, ठीक है, जिस जो कि यहाँ पर इंडक्टर के फॉर्म में दिखाया गया है। तो इंडक्टर क्या करता है, करंट को तुरंत गिरने नहीं देता है, इंडक्टर करंट को धीरे धीरे स्लो करता है। इसी तरह इंडक्टर करंट बढ़ने नहीं देता है, उसको धीरे धीरे बढ़, बढ़, बढ़ने देता है, ठीक है। कुछ मिली सेकेंड्स लगता है उसमें, सडन नहीं होता है। सडन का मतलब कि इंस्टेंटेनियस नहीं होता है। क्लियर हो गया। तो ये सर्किट हो जा रहा है आपका, कौन सा सर्किट हो जा रहा है, ये सर्किट हो जा रहा है एट एनी टाइम टी, ठीक है। जब क्या कर दिया, ये सिचुएशन हो गया है तब। तो इस कंडीशन के लिए अगर हम इसमें के वी एल लिखने जाएं, मान लीजिए कि using, using K V L, K V L in this loop, loop A, मान लीजिए इसका नाम लूप ए देते हैं, तो लूप ए में अगर हम के वी एल यूज कर देते हैं in loop A, loop A में के वी एल यूज करते हैं तो के वी एल क्या हो जाएगा, इसमें आपको, इसमें कहीं से कोई बैटरी तो है नहीं कि ई लिखेंगे, ठीक है। एट एनी टाइम टी क्या कर सकते हैं, इसमें के वी एल में लिखिए, ये लूप लिखिए, इसमें क्या लिखिएगा, K V, using K V L loop A में लिखिएगा, तो आप इधर से ट्रैवल करिए ऐसे, तो minus L D I by D T minus I R equal to zero, तो लिखते हैं minus L D I by D T minus I R equal to zero. अब इसको हमें क्या करना है, सॉल्व करना है, I as a function of time निकालना है, तो किस तरह से डिके होगा वो पता चल जाएगा, ठीक है। तो minus L D I solve कर दीजिए by I R equal to D T, उधर प्लस चल जाएगा, plus minus I R D T, ठीक है, माइनस एल डी आई, तो एल, तो ये क्या हो जाएगा, minus L by R L N minus L by R minus L by R Minus L by R, D I by I क्या हो जाएगा, एल एन आई। आई कहाँ से कहाँ वेरी कर रहा है, आई जीरो से I very कर रहा है, आई जीरो से आई, ठीक है, तो L N I by I zero, ठीक है। आई जीरो मैक्सिमम करंट था और उससे at any time T I है, तो this equal to T, ठीक है। तो ये हो जाएगा, इसको आप सॉल्व कीजिए तो टी आर बाई एल लिख सकते हैं, टी आर बाई एल या T by T by L by R लिख सकते हैं, T by L by R लिख सकते हैं। ये, ये वाला उधर चला जाएगा, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा I equal to I zero e to the power of minus T by L by R, ये चीज़ आ गया, ठीक है। अब ये इंटरेस्टिंग चीज़ है, कैसे? आपके पास करंट आया I equal to I zero e to the power of minus time T by L by R, और इसी एल बाई are को टाइम कांस्टेंट हमने कहा है तो लिख देते हैं I zero e to the power of minus T by tau, tau time constant है, ठीक है। In one time constant, in one time constant कितना डिके हो गया है देखिए, तो in one time constant I का वैल्यू कितना हो जाएगा, I equal to I zero e to the power of minus one, मतलब I zero by two point seven, E का वैल्यू पुट कीजिए तो this will come out somewhere around, thirty seven percent आता है, ठीक है, zero point three seven I naught आता है। That means कि आई जो हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, in one time constant current reduces to thirty seven percent of maximum value I zero. इसका मतलब कि सिक्सटी थ्री परसेंट क्या हो गया, hundred minus thirty seven, sixty three, sixty three percent has been decayed, that is sixty three percent has been decayed, ठीक है, सिक्सटी थ्री परसेंट डिके हो गया है। और ग्रोथ में भी देखे थे कि वन टाइम कांस्टेंट में सिक्सटी थ्री परसेंट ग्रोथ हो गया, तो ये सिक्सटी थ्री परसेंट जो है इंपॉर्टेंट हो गया, सिक्सटी थ्री परसेंट ग्रोथ हो गया, सिक्सटी सेवन परसेंट डिकेड हो गया वन टाइम कांस्टेंट में, क्लियर हो गया। और इसका अगर ड्रॉ, ड्रॉ करना चाहते हैं आप कर्व तो कैसा दिखेगा, अगर आई वर्सेस टी अगर आप ड्रॉ करते हैं आई वर्सेस टी, तो ये आई जीरो मान लीजिए यहाँ पे है मैक्सिमम करंट, और वो क्या होता है सडनली नहीं होकर के धीरे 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 होता है, और कब जा कर के पूरा एकदम जीरो हो जाएगा एट इन्फिनिटी, ठीक है, I equal to zero at T equal to T tending to infinity, ये कॉन्सेप्ट है। और, और जब आई वन टाइम कांस्टेंट होगा, यहाँ पर कहीं मान लीजिए वन टाइम कांस्टेंट है, थर्टी सेवन परसेंट तो बहुत कम होगा, तो zero point three seven I zero ये हो जाएगा one time constant T equal to tau, ठीक है, क्लियर हो गया। इन वन टाइम कांस्टेंट क्या होगा, करंट यहाँ से यहाँ आ चुका है, यहाँ पे, यहाँ पे value in one time constant sixty seven percent ये परसेंट है जो कि डिके हो गया, क्लियर है। तो ग्रोथ क्यों होता है करंट, डिके क्यों होता है करंट, ये पता चल गया हमें। ग्रोथ एंड डिके एक कॉन्सेप्ट है जो आना चाहिए, फिर इस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स करेंगे और क्लियर हो जाएगा।
अब एक नया चीज़ देखते हैं, जो इंडक्टर है उस इंडक्टर, अच्छा ये समझिए कि जब इंडक्टर करता क्या है, इंडक्टर क्या करता है, मतलब क्यों करंट को स्लो कर देता है या करंट को इंक्रीज़ कर देता है, मतलब तुरंत मरने नहीं देता है या तुरंत स्पीड होने नहीं देता है, क्यों? क्योंकि कुछ एनर्जी वो अपने आप रख लेता है, वो एक स्प्रिंग की तरह काम करता है। इंडक्टर कैसा काम करता है? एक स्प्रिंग की तरह काम करता है। जिस तरह से अगर आप स्प्रिंग पे फोर्स लगाते हैं तो फोर्स को तुरंत दूसरे एंड पे नहीं ट्रांसफ़र होने देता है, स्प्रिंग एब्जॉर्ब कर लेता है थोड़ी देर के लिए, फिर वो वापस छोड़ देता है। इंडक्टर भी वही करता है, करंट को अपने अंदर में एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर थोड़ी देर बाद छोड़ देता है। तो energy stored in the inductor क्या होगा वो कैलकुलेट करते हैं। एनर्जी स्टोर्ड इन इंडक्टर क्या होगा वो कैलकुलेट करते हैं। इंडक्टर में क्या एनर्जी स्टोर्ड होगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या करते हैं, सबसे पहले इसका सर्किट ड्रॉ करते हैं। ये इंडक्टर है, मान लीजिए ये रजिस्टर है, यही सब तो सर्किट में है। और एक सपोज कीजिए कि बैटरी है इसमें, ये सिंपल डीसी बैटरी है, डीसी करंट है, डायरेक्ट करंट दे रहा है। ई एम एफ ई है, करंट इस डायरेक्शन में आ ही जाएगा, ये एल है, ये आर है, यही सर्किट का सारा एलिमेंट हो गया। अब सर्किट एलिमेंट है, अगर हम इसको के वी एल इसमें अप्लाई करते हैं, के वी एल, तो क्या लिखेंगे, आ, इस तरफ से इस तरफ ट्रेवल करना शुरू करते हैं तो बैटरी के नेगेटिव टू पॉजिटिव में जा रहे हैं तो पोटेंशियल डिफरेंस प्लस ई हो जाएगा, तो E minus L D I by D T, क्यों? क्योंकि एल के अक्रॉस यही लिखा जाता है, और फिर minus I R equal to zero लिखेंगे। इसका मतलब कि ई माई ई ई आई को क्या लिखेंगे, ई आई जो है, E sorry E is equal to हो जाएगा L D I by D T plus I R. Multiply कीजिए दोनों तरफ आई से, तो E I equal to L I D I by D T plus I square R, ठीक है। अब, अब क्या है, डी टी से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो E I D T is equal to L I D I plus I square R D T, ठीक है। अब इसको इंटीग्रेट कर देते हैं अगर हम ये, ये तो ये हो जा रहा है, ये, ये, ये वाला पोर्शन क्या हो जा रहा है, क्यू डी टी, हाँ, E I D T, battery ने कितना चार्ज सप्लाई किया, ठीक है। ये जो है पोटेंशियल डिफरेंस टाइम्स I, वो क्या होता है, बैटरी का चार्ज सप्लाई, और टाइम टी से मल्टीप्लाई कर दिए तो वर्क डन बाय बैटरी आ गया। ये, ये क्या हो जाएगा, वर्क डन बाय बैटरी, जो बैटरी वर्क डन किया है, और ये क्या हो जाएगा, heat I square R loss, heat lost, heat या पावर, जो भी हीट नहीं लिखते हैं इसको लिखते हैं power, power lost in resistor, resistor में इतना लॉस हुआ है, तो ये कहाँ गया, ये, ये पावर कहाँ गया, तो ये पावर, क्योंकि जो बैटरी जो काम किया है वही battery, the same work done by the battery has been consumed in two places, in the resistor and inductor. तो इंडक्टर में गया गया ये energy stored in the inductor, ठीक है। तो एनर्जी स्टोर्ड इन इंडक्टर जो है Integral of L I D I करिएगा, जहाँ जीरो से लेकर के आई वेरी कर रहा है, मान लीजिए स्विचिंग इन कंडीशन है, तो ये क्या हो जाएगा, हाफ एल आई स्क्वायर। ये हो गया क्या, energy stored in the inductor, half L I square होगा। क्लियर। ये मान लीजिए कोई इंडक्टर है, इसको अच्छे से समझ लीजिए, एक इंडक्टर है, ये इंडक्टर हो सकता है इस टाइप का, जिसमें कि करंट सपोज आई फ्लो कर रहा है, इसका इंडक्टेंस एल है, तो इसके अंदर में जो एनर्जी है वो एनर्जी कितना है, ये जो एनर्जी इसके अंदर में होगा, एनर्जी किस फॉर्म में होगा, energy in the form of magnetic field, तो वो क्या हो जाएगा, U equal to U magnetic field लिखते हैं, हाफ एल आई स्क्वायर। ये आपको क्लियर होना चाहिए कि कौन से एनर्जी की बात कर रहे हैं, यहाँ इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी नहीं है। ये जिस तरह से कैपेसिटर में इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी होता है, उसी तरह से कैपेसिटर हो गया या इंडक्टर हो गया या स्प्रिंग हो गया, ये सब एक ही टाइप के चीज़ हैं, ठीक है। तो यहाँ मैग्नेटिक फील्ड है, उसमें चार्ज होता है, उसमें मैग्नेटिक, अ, और स्प्रिंग में इलास्टिसिटी होता है। तो ये हो गया आपका half L I square. Clear. अब एनर्जी डेंसिटी निकालते हैं कि, कि क्या होगा एनर्जी डेंसिटी किसी इंडक्टर में, ये सोलेनॉइड, सोलेनॉइड को हम लोग इंडक्टर बोल सकते हैं, तो उसके अंदर में क्या होगा energy density. Energy density in magnetic field, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में होता है, भले हम कॉइल के लिए निकालते हैं मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, उसके अंदर में एनर्जी डेंसिटी करते हैं। सपोज कीजिए एक सोलेनॉइड लेते हैं, ये क्या है, सोलेनॉइड कॉइल है। अब इस सोलेनॉइड कॉइल का हम लोग निकालते हैं कि इसमें मैं, इसमें कितना एनर्जी स्टोर्ड है, पहले तो ये निकालते हैं। अभी अभी जो हम लोगों ने सीखा है उसको बेसिस करके हाफ एल आई स्क्वायर करके, मान लीजिए कि इसमें I current फ्लो हो रहा है, सपोज कि जिसमें I current फ्लो हो रहा है इधर से इधर, तो इसके अंदर में क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड होगा बी, ये, ठीक है। Assume, assume a long solenoid, long बोल दिए इसलिए कि मैग्नेटिक फील्ड को यूनिफॉर्म मान सकें। लॉन्ग सोलेनॉइड लेंथ मान लेते हैं एल, तो आ, इसमें बी क्या हो गया, B equal to mu zero N I, जहाँ पे एन क्या है, N equal to number of turns per unit length. बार बार ये लिखने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। तो B equal to mu zero N I हो गया। अब U equal to half L I square लिखा जाता है, याद होगा। और एल हम लोगों ने अभी पिछले लेक्चर में निकाला है कि एक सोलेनॉइड है तो उसका सेल्फ इंडक्टेंस कितना होता है वो निकाला है, mu zero N square pi R square L है, mu zero N square pi R square L, ये, ये, ये एल मतलब लेंथ, ये आया था आपका, इंडक्टेंस, सेल्फ इंडक्टेंस का वैल्यू। तो एनर्जी जो लिखेंगे ये, ये लिखेंगे हाफ एल आई स्क्वायर, इतना एनर्जी स्टोर रहता है जब I current फ्लो हो रहा है तो, ठीक है, हाफ एल आई स्क्वायर, तो वैल्यू पुट कर देते हैं, हाफ एल का वैल्यू पुट कर देते हैं mu zero N square pi R square L I square, ठीक है। अब बी का वैल्यू देखिए म्यू जीरो एन आई है, तो mu zero N I one by two mu zero से अगर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये mu zero square N square I square एक जगह लिख देंगे, तो बाद में हमारे पास बच जाता है pi pi R square L, ये केवल बच जाएगा, ठीक है। तो ये बन जा रहा है बी स्क्वायर, मतलब one by two mu naught B square, और ये जो बन जा रहा है ये वी हो जा रहा है, वी इक्वल टू जहाँ पे क्या है V equal to pi R square L, मतलब वॉल्यूम ऑफ द इंडक्टर, मतलब coil inductor, volume of solenoid, है ना, जिस जिस फील्ड में जिसकी वजह से एनर्जी स्टोर्ड है, क्योंकि इसके बाहर तो आपको एनर्जी फील्ड है नहीं, ठीक है। लॉन्ग सोलिनॉइड एज्यूम करते हैं तो बाहर नहीं फील्ड एग्जिस्ट करता है, केवल अंदर करता है। तो V equal to pi square R L क्या है, वॉल्यूम ऑफ द सोलेनॉइड। तो ये हो जाएगा u बाई वी जो हो जाएगा पर यूनिट वॉल्यूम, इसको हम लोग बोलेंगे एनर्जी डेंसिटी, ये होगा B square by two mu naught. Clear है, ये एनर्जी डेंसिटी है, मतलब energy stored in the inductor per unit volume. और ये एनर्जी डेंसिटी है, भले ही हम लोग यहाँ पर डेरिवेशन कर रहे हैं एक सोलिनॉइड के लिए, लेकिन ये किसी भी मैग्नेटिक फील्ड के लिए वैलिड है, ठीक है, for any magnetic field. Energy density magnetic field के लिए होता है B square B square by two mu naught, मतलब half B square by mu naught. Clear है। आप आप आ, आ, उससे कंपेयर कीजिए जो एनर्जी डेंसिटी इलेक्ट्रिक फील्ड में हम लोगों ने निकाला था एक कैपेसिटर के अंदर एज्यूम करके, वो आया था half epsilon naught E square आया था, तो वहाँ एप्सिलॉन नॉट था, यहाँ म्यू नॉट है, वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड था, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड है। क्लियर है। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं कि ये चीज़ भी हमें क्लियर हो गया। ओके, अब कुछ एग्जाम्पल्स करके चीज़ों को और क्लियर कर लेंगे।